Hello lovely friends, welcome back to my channel Sia's world. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरे Hair color का सेकंड पार्ट। जैसे कि आपने पहली वीडियो में देखा कि मैंने किस तरह से अपने सारे बालों में हेना पैक अप्लाई किया था। एंड फ्रेंड्स, मेरे जो grey hairs हैं वो हेना पैक अप्लाई करने के बाद रेड और ऑरेंज हो गए हैं। तो आज मैं उनको ब्लैक करने वाली हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ कि मैं कौन सा Hair color अप्लाई कर रही हूँ। मैं कर रही हूँ Shahnaz Husain का ये natural colour with hair colour. तो फ्रेंड्स, जब भी आपको ये Hair color अप्लाई करना है आपको उसी टाइम इसका गर्म पानी के साथ इसका पैक बनाना है। तो फ्रेंड्स, इसकी ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरा जो Hair color है वो मिक्स हो चुका है। तो अब हम डाल लेते हैं ग्लव्स। ग्लव्स पहनना काफ़ी ज़रूरी है because जब भी हम हेना अप्लाई करते हैं या फिर Hair color लगाते हैं तो हमारे हाथों में कोई भी कलर हो बड़ी जल्दी चढ़ जाता है। तो इसलिए फ्रेंड्स आपको Hair color अप्लाई करने से पहले ग्लव्स पहनने हैं। आज मैं जो कलर अप्लाई करने वाली हूँ सिर्फ अपनी रूट्स में करने वाली हूँ because मेरे जो grey hairs हैं ओनली रूट्स में ही होते हैं। तो फ्रेंड्स, अ, मैंने ज़्यादा जो कलर है वो मिक्स नहीं किया because, अ, सारे बालों में कलर अप्लाई करने का कोई मतलब ही नहीं बनता। बाकी के बाल आप देख सकते हैं मेरे ब्लैक ही हैं, बस मेरे जो grey hairs हैं उनको मैंने ब्लैक करना है। तो इस तरह से मैं सिर्फ रूट्स में ही, अ, इसे अप्लाई करूँगी और इसके मेरे ख्याल से ओनली टू स्पून मुझे लगेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स मैं पहले राइट साइड से, अ, सारे रूट्स में इसे अप्लाई कर लूँगी और फिर मैं लेफ्ट साइड से। तो इस तरह से फ्रेंड्स, अगर आपको भी ओनली रूट्स में ही grey hairs होते हैं तो आपको सबसे पहले अपने सारे बालों में हेना अप्लाई कर लेनी है। उसके एक दिन बाद या दो दिन बाद आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। अ, इससे ज़्यादा गैप फ्रेंड्स मत डालिएगा because उससे क्या होगा कि हिना का जो कलर होता है वो जल्दी ही निकल जाता है। तो आप कोशिश करके दो से तीन दिन के अंदर इस Hair color को अप्लाई कर लें ताकि आपके जो बालों का कलर है, grey hairs हैं जो, जो रेड हो चुके थे वो ब्लैक हो जाएँ। तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने अपने बाकी के बालों को टाई कर लिया है। आप देख सकते हैं मैंने सारे बालों में Hair color को अप्लाई नहीं किया, सिर्फ वही वही किया है जहाँ पे मुझे लगता था कि मेरे जो, अ, हेयर हैं वो ग्रे हैं। तो अब मैं फ्रेंड्स डालूंगी शावर कैप। एंड सबसे इम्पॉर्टेंट बात फ्रेंड्स कि आपको इन, इस Hair color को अप्लाई करने के बाद इसे तीन घंटे तक रखना है। अगर आप तीन घंटे से कम रखेंगे तो फ्रेंड्स आपके बालों में कलर नहीं आएगा। तो फिर आप मुझे फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में बताते हैं कि हमारे बालों में कलर नहीं आया। आपको तीन घंटे मिनिमम इसे बालों में रखना है और मैं कहूँगी तीन घंटे से ज़्यादा रखने की ज़रूरत भी नहीं है। तीन घंटे में मैंने देखा है कि बालों में कलर अच्छे से चढ़ जाता है और कम से कम एक महीना तो फ्रेंड्स रहता ही है। तो इस तरह से मैंने अपने ऊपर के बालों में भी इसे अच्छे से अप्लाई कर लिया है because थोड़ा सा जो Hair color था वो बच गया था। आप देख सकते हैं बिल्कुल मेहंदी की तरह ही लग रहा है। और अब मैं डालूंगी शावर कैप। जैसे कि मैं आपको बताती होती हूँ कि शावर कैप पहनने से क्या होता है कि आपका जो Hair color है या मेहंदी है वो, अ, सूखता नहीं है और बालों में चिपकता नहीं है। तो इस तरह से फ्रेंड्स मैं अब इसे तीन घंटे तक रखूँगी। तो तीन घंटे के बाद फ्रेंड्स मैं इसे नॉर्मल पानी से वॉश कर लूँगी। मैं कोई भी शैम्पू यूज़ नहीं करूँगी।
एंड फिर रात को ऑयल लगा के उससे नेक्स्ट डे आप इसे शैम्पू से वॉश कर सकते हैं। आप कंडीशनर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये जो कलर होगा आपका एक महीना तो चलेगा। एंड आप देख सकते हैं मेरे जो हाथ है बिल्कुल क्लीन है। सो ये थी फ्रेंड्स मेरी आज की वीडियो आपके लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए या यूज़फुल लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and also press the bell icon button जिससे मेरे आने वाली videos की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends, bye bye.